जय हिंद दोस्तों, आज के इस क्लास में हम सीखेंगे microsoft excel में रिव्यू टैब का spelling ऑप्शन के बारे में। अगर कोई हम यहाँ पे spelling लिख रहे हैं और उस spelling में कोई एरर है तो हम spelling ऑप्शन के थ्रू उसे कैसे करेक्ट करेंगे, आइए सीखते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे कोई वर्ड टाइप करते हैं, जैसे जी ए ओ डी। ये गलत सेंटेंस है। अगर हम इसे सही करना चाहेंगे spelling के थ्रू तो कैसे करेंगे? इस वर्ड को सेलेक्ट करेंगे, यानी इस पर क्लिक करेंगे, spelling ऑप्शन पे यहाँ पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे दोस्तों एक spelling का एक छोटा सा डायलॉग बॉक्स आएगा, जिसमें नॉट इन डिक्शनरी इस ऑप्शन को दिखाएगा कि डिक्शनरी में ये ऑप्शन नहीं है, लेकिन सजेशन भी नीचे आपको दिए जाएंगे। ये सजेशन कंप्यूटर के थ्रू ऑटोमेटिक दिए जाते हैं। अब इस सजेशन से जो सजेशन आपको अच्छा लग रहा है, मतलब जो आप लिखना चाहेंगे वो सजेशन हम यहाँ से सेलेक्ट करेंगे, देन चेंज ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे और यहाँ से हम यस कर देंगे, फिर ओके कर देंगे। वैसे ही यह वर्ड आपका कंप्लीट हो जाएगा। तो ये वर्ड आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। इस तरह से हम वर्ड को यहाँ पे spelling के थ्रू सुधार सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह से हम लोग spelling ऑप्शंस का यूज़ करते हैं रिव्यू टैब का। अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल पर नए हैं तो घर बैठे कंप्यूटर सीखने के लिए मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, आपका दिन शुभ हो।